हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल लेल वीडियो में आज हम बात करते हैं वादी और परतिवादी क्या होता है जैसा कि आप लोगोंने कोट के मामलों में वादी और परतिवादी सब्त सुना ही होगा या सुनने में आता ही है जो कोट से सम्मिदित होते हैं वीडियो को एन तक जरूर देखना आज हम इसी के बारे में बात करेंगे वादी और परतीवादी होता क्या है और इनमें क्या अंतर होता है जैसा की वादी को इंग्लिस में पिटीसट्नर और परतीवादी को रेस्पोडेंट कहा जाता है वादी और परती वादी का मतलब हमारे सामने जादतर रोजाना की जिंदिगी में वादी परती वादी सब्सुनते रहते हैं प्रंतु इसका मतलब बहुत कम लोग जानते हैं अगर साधरनभासा में समझा जाए तो वादी वह वक्ती होता है, जो किसी के बारे में नियाले में सिकायत यानि याची का दायर करता है वह वादी होता है, कुछ अडालतों दावेदार और सिकायत करता भी कहा जाता है पर्तिवादी क्या होता है पर्तिवादी व्य वक्ति होता है जिसके खिलाफ वादी द्वारा कारेवाई की जाती है साधन भासा में हम बात करें तो पर्तिवादी एक कथित आरोप के लिए मुकत्मा दर्ज वक्ति होता है एक पर्तिवादी भी अपनी बेगनाई सावित करने के लिए भरपूर प्रियास करता है और अपने उपपर वादी दोरा लगाए गए आरोपों से इंकर करता है वादी को सबूत जुटा कर सावित करना होता है कि पर्तिवादी ने आरोप किये हैं परतिवादी को भी अदालत में अपने आपको निर्दो सावित करने का मौका दिया जाता है अब जानते हैं वादी और परतिवादी में क्या अंतर होता है एक वादी वह वेक्ति होता है जो किसी अन्य वेक्ति के विरूद कानूनी कारेवाई आरम करता है परतिवादी वहवक्ती होता है जिस पर वादी द्वारा मुकदमा चलाया जाता है अपराधिक मामलों में एक परतिवादी भी आरोपी के रूप में माना जाता है परतिवादी के विरूद वादी को आरोप सावित करना होता है ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो के लिए आप LLB वीडियो को फोलो करें चैनल को सब्सक्राइब थैंक यू